Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही आसान तरीके से डोरी बनाना सीखने वाले हैं, जो कि बहुत से रिक्वेस्ट आती है कि हमें डोरी बनाना सिखा दीजिएगा जो हमारे ब्लाउज़ में लगती हैं डायरेक्ट कपड़े से, क्योंकि मैं जल्दी से कपड़े से डोरी नहीं बनाती हूँ, मैं डायरेक्ट जो रेडीमेड डोरी आती है उससे बना लेती हूँ, है ना। तो मेरे पास बहुत सी रिक्वेस्ट आ रही थी, तो मैंने सोचा चलो आज आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है ब्लाउज़ का कपड़ा, जो कि मुझे इतना फैब्रिक हमारा बचा हुआ था, यहीं से हम डोरी और लटकन बनाएंगे। तो एक साइड से बनाएंगे, जिससे कि अगर थोड़ा बहुत फैब्रिक बच रहा है तो बचा लेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक साइड से और ये पट्टियाँ निकालते हैं डोरी के लिए। हमेशा कभी भी सीधा कपड़ा नहीं निकालेंगे। अब ये और ये क्या होता है, यानी कि तिरछे में निकालेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हो, मैं सीधे में नहीं यहाँ पर निशान लगा रही हूँ, तिरछे में इस तरह से एक लाइन खींच देनी है आपको। और मैंने इस तरह से यहाँ पर लाइन खींच दिया है। अब क्या करेंगे, इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो चलो इसे मैं कट कर लेती हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर कट कर लिया। अब जैसे मैंने यहाँ पर कट किया है, सेम ऐसे ही उसके बगल से एक इंच का फैब्रिक लेते हुए यहाँ पर हम पट्टी निकाल लेंगे। तो ये हमने एक पट्टी निकाल लिया है। सेम इसी तरह से दूसरी पट्टी भी निकाल लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर दो डोरियाँ चाहिए। अगर आपके मतलब जैसे और एक पट्टी ज़्यादा लंबी नहीं बन पा रही है तो आप छोटे-छोटे से टुकड़े भी निकाल सकते हो, क्योंकि वहाँ पर जैसे कपड़ा कम होता है तो हमें जॉइंट लगा के डोरी बनानी होती है। तो हम क्या करते हैं, और में ही जोड़ लेंगे और और एक पट्टी ही कट कर लेंगे, छोटी-छोटी सी टुकड़े कट कर लेंगे और फिर उनको जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो कभी अगर आपको ज़रूरत पड़े तो मुझे कमेंट्स कर देना कैसे जोड़ते हैं, वो वो भी डोरी बता दूँगी। अभी मेरे पास इतना फैब्रिक था कि मुझे जॉइंट नहीं लगाना पड़ा है। तो अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर लटकन बनाने के लिए चौकोर पीस कट कर रहे हैं। तो आपको जितने लटकन चौड़े चाहिए, मतलब जितने बड़े चाहिए उसी हिसाब से आप कपड़ा ये कट कर सकते हो। कोई इसमें ये नहीं है कि बस इतने ही इंच का चाहिए। तो चलो अब हमने चौकोर कपड़ा भी कट कर लिया है, दो दो और दो डोरियाँ के लिए हमने और एक पट्टी भी निकाल ली है। अब जो और एक पट्टी हमने निकाला है इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसे डबल फोल्ड करके लिया और डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर बिल्कुल साइड साइड से सिलाई लगाएंगे इस तरह से। तो बस पूरे में हम सिलाई लगा के यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब जैसे ये वाली डोरी पे हमने सिलाई लगाया है ना, सेम ऐसे ही दूसरी डोरी पे भी सिलाई लगा लेंगे इस तरह से डबल फोल्ड करके और ऐसे सिलाई लगा देते हैं। तो चलो हमने यहाँ पर भी सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है दोनों ही पट्टी पे। अब आप यहाँ पर जितना मार्जिन छोड़ोगे उसी हिसाब से आपकी पट्टी बन के तैयार होगी। मतलब जितना साइड में कपड़ा बचा के रखोगे, जैसे सिलाई लगाओगे, लेकिन जो सिलाई लगाना जितना फैब्रिक एक साइड छोड़ना उतना ही पूरे में छोड़ना। और बस इस तरह से चौ मैंने चार परत में धागा डाल के सुई में ले लिया है और बस यहाँ पर थोड़ा सा कपड़ा को ऊपर से हम यहाँ पर फंसाएंगे। फंसाने के बाद यहाँ पर एक नॉट लगा लेंगे और ये गांठ लगाने के बाद अब हम सुई को उल्टा करके इस तरह से अंदर डाल देंगे।
तो इस तरह से यहाँ पर अब हम अंदर इसको डाल के सुई को पूरे फैब्रिक के बाहर से निकाल लेंगे इस धागे को, यानी कि सुई को अब हम दूसरे वाले छोर से निकाल लेंगे इस तरह से। तो ये हमने यहाँ पर निकाल लिया। निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, धागे को की हेल्प से, सुई और धागे की हेल्प से अब हम इसको पलटेंगे। तो कैसे पलटना है, बस इस तरह से पकड़ना है। पकड़ने के बाद पीछे से हल्का सा इस तरह से थोड़ा सा पुश करना है और आगे की तरफ से खींचना है, धागे को खींचना है और कपड़े को पीछे से पुश करना है। तो हमारी डोरी क्या होगी, पलट जाएगी, सीधी हो जाएगी। ये जो मार्जिन है पूरा हमारा अंदर चला जाएगा और हमारी डोरी बाहर आ जाएगी। इस तरह से हमें डोरी बनानी होती है। तो मैं बिल्कुल आराम से और धीरे-धीरे आपको दिखा रही हूँ कि जिससे कि आपको दिख पाए। मैंने वीडियो को स्पीड में नहीं किया है। देखो इस तरह से हल्का हल्का सा बस बहुत आसानी से ये पलट जाती है। बस आप अगर और ये पट्टी निकालोगे तभी ये पलटेगी, अगर आप सीधी पट्टी में सिलाई लगा के पलटाओगे तो बहुत ही मुश्किल होता है पलटाना। तो इसलिए हमें यहाँ पर और ये पट्टी लेनी होती है। तो ये हमने यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगा लिया है। अरे इसको हमने पलट लिया है, सीधा कर लिया है। तो बस इस तरह से हल्का हल्का सा पीछे से पुश करना है और पूरी पट्टी हमारी पलट जाएगी, है ना। तो देख सकते हो ये हमारी बन के डोरी एक रेडी हो चुकी है। अब जैसे हमने ये वाली डोरी को कंप्लीट करा है ना, सेम ऐसे ही दूसरी वाली डोरी को भी पलट के कंप्लीट कर लेंगे। तो देख सकते हो हमारी डोरी बिल्कुल बराबर आई है, क्योंकि यहाँ पर हमने सिलाई बिल्कुल बराबर लगाया था। अगर आप थोड़ा कहीं छोटा कहीं पतला कहीं ज़्यादा मार्जिन मतलब साइड में कपड़ा बचा के रखोगे उसी हिसाब से आपकी डोरी बनेगी। अगर आप बराबर सिलाई लगाओगे, सीधी सिलाई लगाओगे तो आपकी डोरी भी वैसे ही बिल्कुल बराबर सीधी बनेगी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने एक डोरी बना लिया। अब दूसरी डोरी भी हमने यहाँ पर बना लिया है, देख सकते हो। अब यहाँ पर जो हमने चौकोर कपड़ा कट किया था, यहाँ से हम लटकन बनाएंगे। तो लटकन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से कोना से कोना मिलाएंगे और बस यहाँ पर कोने पे इस तरह से डोरी रख देंगे। तो थोड़ी सी डोरी साइड में निकालनी है और बस इसको फिर से एक बार ऐसे पलट देना है कोना से कोना मिला के, और बस यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हमने ये सिलाई लगाया, एक्स्ट्रा का मार्जिन हमने कट करके निकाल दिया। अब जो हमारा फैब्रिक है इसको हम अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए इस तरह से सिलाई लगा देंगे। मार्जिन को अंदर की साइड दबाते हुए धागा वगैरह सारा कट कर देंगे। अब इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। चलो इसे हम सीधा कर लेते हैं। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे सीधा कर लिया है। अब जैसे हमने ये वाली डोरी बनाई है और लटकन बनाया है, सेम ऐसे ही हम दूसरी वाली डोरी और लटकन भी बना के रेडी कर लेंगे। तो सिंपल सी डोरी और सिंपल सा लटकन हमें इस तरह से बनाना होता है, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है इस टाइम पे, किसके किसके यहाँ ठंड पड़ रही है ज़रूर से कमेंट्स करना। मेरे यहाँ तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, इस वजह से मैं वीडियो ना बहुत ही कम बना पा रही हूँ, मतलब उतनी अच्छी बना नहीं पा रही हूँ जितनी अच्छी मुझे बनाना चाहिए। लेकिन कोई बात नहीं, फिर भी अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए।